Welcome, Science की मेरी सीरीज में आजके लेक्छर का टॉपिक है Big Bang Big Bang इस बात की थीयरी है कि basically कि यूनिवर्स की शुरुआत कैसे हुई थी पिछली एक सेंचुरी में साइन्स ने बहुत तरक्डी की है इस बारे में जानने में कि यूनिवर्स कैसे वर्क करता है और universe की शुरुवात कैसे हुई थी और big bang जो theory उभर कर आई है वो है रात में जब आप सतारे देखते हो तो बहुत सारे सतारे देखते हैं in fact ऐसा कहा जाता है कि अंगिनत तारे हैं आस्मान में लेकिन सचाई है कि कितनी भी dark night हो आप आस्मान में 1000, 2000, 3000 से ज़्यादा सतारे नहीं देख सकते इसका मलत यह नहीं है कि आस्मान में सतारे कम है in fact आस्मान में जो है 10 की power 22 यानि कि 10 करोड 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 सतारे है यह सतारे क्या आस्मान में randomly scattered है जैसा देखने में लगता है ऐसा नहीं है यह सितारे जो है आस्मान में randomly scattered नहीं है बलकि सितारे जो हैं वो clusters में हैं मतलब खूब सारे सितारे एक cluster में होंगे फिर खूब सारी खाली space फिर खूब सारे सितारे cluster में होंगे इस तरह से scattered है और इन clusters को हम galaxies कहते हैं हमारा सितारा सूरज जो की एक star है वो भी एक galaxy का part है जो की है Milky Way जो की अगर आप किसी गाउं में जाएं जहां light pollution से दूर हो या पाहड़ों में जाएं और हाँ अगर आप देखेंगे तो एक white band देखेगा जैसा की इस photo में दिख रहा है जुन्होंने ना कि यह दिखाया कि हमारी galaxy यह कलौती galaxy नहीं है और भी कई सारी galaxy है और साती साथ उन्होंने यह भी दिखाया है compute किया कि वो galaxies कितनी दूर है galaxies का distance भी ना पा एड़ी एडविन हवल की photo है 1889 में एडविन हवल पैदा हुए थे और 1925 में उन्होंने माउंट विल्सन में observatory थी वहाँ पर और उसमें सबसे बढ़ा telescope था वहाँ पर as an astronomer जोइन किया था और एक चीज जो जिस पर उन्होंने काम किया था वो यही कि galaxies का distance निकाले तेकिन question यह है कि how do you compute distance to a galaxy आप कैसे घर में बैठे बैठे galaxy का distance निकालोगे कैसे कोई निकालता है तो उसका जबाब है कि पहले हम यह सीखते हैं कि पास वाले सितारों का distance हम कैसे निकालते हैं हमारी galaxy में जो stars है या फिर stars हम से काफी pass है उनका distance हम निकालते हैं star स्टार-पैरलेक्स की मदद से, इसकी बात हमने पहले भी एक lecture में की थी, जब धर्ती सूरज का चक्कल लगाती है, तो धर्ती जो है मतलब जो है चेंज होती है और चेंज होने की वजए से जो स्टार है उसकी रिलेटिव पोजिशन बैक ग्राउंड में चेंज होती हुई दिखेगी मानलो आपका अंग उठा है भई पैरलेक्स ही होता है कि कोई पास वाली चीज अगर आप मूव करते हो तो दूर वाली चीज के फ्रेम ऑफ रेफरेंस में पास वाली चीज मूव होती हुई दिखाई देती है तो स्टार पैरलेक्स की मदद से स्टार में कितना एपरेंट चेंज आया है धर्ती के और्बिट में उससे हम नियर स्टार का दिसंस निकाल सकते हैं जितना पास होगा स्टार उतना ही उसका पैरलेक्स होगा जितना दूर होगा उतना ही कम होगा इन फैक जो तारे बहुत दूर होंगे जो और गैलेक्सी में होंगे उनमें पैरलेक्स नहीं देखेगा इतना इसकी मदद से हम दूर के सितारों का डिसंस नहीं निकाल सकते हैं दूर के स्टार का डिसंस निकालन तो उनका चमकना किस बात पर डिपेंड करेगा, एक ही है कि वो कितनी light emit कर रहे हैं, जितनी जादा वो light emit करेंगे, जैसे हम luminosity कहते हैं, उतना जादा वो चमकेंगे, दूसरा यह है कि उनका distance कितना है, अगर वो जादा दूर होंगे, तो उनकी luminosity जो है, उनकी जो brightness दिखेगी में star हैं, उनका distance हमने निकाल लिया, क्योंकि अपरलेक्स है, और उनकी brightness कितनी है, वो हम देख के बता सकते हैं, तो हम बता सकते हैं कि luminosity कितनी light वो star emit करता है, जो पास है हमारे, हम दा सकते हैं, for example, कि सूरज कितनी light emit करता है, लेकिन जो star दूर है, उनका बारे में हम क्या कह सकते हैं, वो देखते हैं, देखो, ये scientist ने realize कि कुछ particular stars जो होते हैं, उनकी luminosity हमेशा same होती है, मतलब वो उतनी light emit करते हैं, तो ये assumption भी kind of reasonable है मानना, कि S type के star अगर किसी और galaxy में होंगे, तो वो भी same light emit करेंगे, तो अगर हम ये मानने कि जो बहुत दूर stars हैं, और वो stars उत इतना चमकते हैं, तो ये indirect measure से हम उनका distance भी निकाल सकते हैं, Edwin Hubble ने इस method को लगा कर, खूब सारे different stars का distance निकाला, और in fact, अगर तुम एक star का distance निकालोगे, बहुत दूर है वो star, उसका distance तुम ने निकाल लिया, और फिर तुम उसके पास वाले एक और star का distance निकालोगे, और वो अगर मानलोगे, अगर खूब सारे stars जो आसपास हैं, उनका distance अगर सेम आए, तो इसका मतलब क्या है, कि वो जो है, एक cluster में है, और मानलोगे, एक आएगी, है न, x दूर, और कोई एक और star x दूर आए, तो वो cluster में है, फिर एक आए 2x दूर, और उसके आसपास वाले stars 2x दूर है, तो वो एक और galaxy में, तो ये जो distance होगा उन stars का, उन आसपास वाले stars का, वो galaxy का distance हो जाएगा, इस galaxy का distance इतना दूर होगा, कि आसपास में stars का थोड़ा बहुत जो variation होगा, वो that will not matter, क्योंकि वो distance बहुत कम होगा, compared to जो यहां से उस galaxy का distance होगा, सोचो ये कितनी ब और मैं believe नहीं कर पाता कि इसने कितना दूर हमको ला दिया होगा, एक time था, सिर्फ 2000 साल पहले, जो कि अर्थ की millions और billion years की evolutionary cycle में कुछ भी नहीं होता, 2000 साल पहले Aristotle और Ptolemy सोचते थे कि धरती जोए अर्थ यूनिवर्स का center है और उसके आगे सब चक्कल लगाता है, और अब हमारी अर्थ जो एक बहुती ordinary planet थी, जो कि बहुती ordinary star का चक्कल लगा रही थी, जो ordinary star एक बहुती ordinary galaxy मिलकीवे का पार्ट था, और ऐसी एकलोती galaxy नही बहुत सारी billions of galaxies हैं, लेकिन यहीं पर कहानी खतम नहीं हो जाती, एक और बहुती interesting बात जो Edwin Hubble ने note की, वो हम बात करते हो उसकी, जब तुम किसी भी star से आने वाली light को देखते हो, और उसे prism से पास करते हो, Newton ने दिखाया था कि तो white light को prism से पास करते हो, तो उसका spectrum बन ज भी उनका spectrum निकाल सकते हो, लेकिन stars में क्या होगा कि कुछ certain elements होंगे, मानलो एक star में hydrogen atom है और मानलो वो green light absorb कर लेता है, ठीक है, तो तुम जब spectrum देखोगे तो पाऊगे कि green light बहुत कम है, green light में कला कला आ रहा है, तो इन absorption patterns है, तुम यह भी निकाल सकते हो कि भाई उस star में क खूब सारे stars का, एक galaxy के सारे stars का, तुम spectrum देखोगे, तो तुम पाऊगे कि भाई, पूरा spectrum है, लेकिन कहीं कहीं पर absorption lines आ रही है, क्योंकि उस galaxy में कुछ सेतारे हैं, जो particular लाल color absorb कर लेते हैं, कुछ yellow color absorb कर लेते हैं, so on and so forth, Erwin Hubble ने दो particular pattern लिये, एक अपनी galaxy में red shifted pattern, sorry, galaxy के spectrum लिया, और एक और galaxy का pattern लिया, देखने में वो बिलकुल एक जैसे थे, बस इतना था कि जो दूसरी galaxy का pattern था, वो थोड़ा सा red shifted था, थोड़ा सा red shifted, absorption pattern एकदम same से थे, लेकिन lines थोड़ी सी लाल color की तरफ shifted दी, इसका क्या मतलब है, यह समझने के लिए हमें बात करनी पड़ेगी, Doppler effect की, Christian Doppler चोगी 1803 में पैदा हुए थे, उनके नाम पर Doppler effect दिया जाता है, Doppler effect बेसिकली यह होता है, और हम इसे रोज मर रहा है हम जिनकी में भी सुचते हैं, जब माल लो train आ रही हो, तो आते समय उसक high frequency पर होती है, और जाते समय low frequency पर होती है, और इसी तरह sound waves में यह phenomena होता है, भई होता ही है कि माल लो कोई गाली चलते हुए आ रही है, तो एक तरह visualize करने का जोगी इस animation में दिखाया है कि गाली चलते हुए आ रही है, तो जो wave वो emit कर रही है, और तुम observer हो माल लो, तो यह apparent wave तुमें देखेगी, उसकी wavelength छोटी होगी, wavelength छोटी होगी मतलब frequency बड़ी होगी, यह एक rough तरीका है explain करने का, light में भी यही phenomenon होता है, अगर कोई light source मान लो, yellow color की light emit करता है, और अगर वो तुम्हारी तरफ आएगा, तो जो apparent wave length तुमें देखेगी, वो wave जो होगी, वो higher frequency प जो wave होगी, वो lower frequency पर होगी, तो lower frequency लाल कलर की तरफ होती है, blue और violet जो है, higher frequency की तरफ होती है, तो तुम देखोगे कि कोई भी, अगर yellow color का source है, वो अगर तुम्हारी तरफ बहुत जोर से आए, तो उसकी light blue color की दिखेगी, और यह observed phenomena है, एकदम accurate scientific phenomena, और दूर जा रही होगी तो वो लाल कलर की तरफ दिखेगी, तो इसका मतलब यह suggest करता है, कि दूर जाने वाली चीज़े है, light source अगर दूर जा रहा हो, तो उसकी color लाल की तरफ shift होगा, इसका तो मतलब यह ही हो सकता है, कि जो galaxies है, वो हमसे दूर जा रही है, मतलब जो universe है, वो expand हो रहा है, और in fact, जो है, Edwin Hubble ने एक और surprising result 1929 में publish किया, वो यह कि redshift जो pattern थे, वो random नहीं थे, जितनी दूर कोई galaxy थी, उतना ज़्यादा उसका redshift था, कोई galaxy पास है, उसका redshift मान लो इतना है, कोई galaxy दूर है तो उसका redshift जितना ज़्यादा था, in fact, जो redshift था, वो linearly proportional था distance से, और Hubble ने यह lobby दि to d, h0 Hubble's constant है, और velocity जो, जिस velocity से galaxies एक दूसरे से दूर भाग रही है, वो linearly proportional है, distance के, जितना ज़्यादा distance, उतना ज़्यादा velocity, universe expand कर रहा है, इस, इस खोच को हम बोल सकते हैं, कि 20th century की, जो है, काफी बड़ी, और या फिर सबसे बड़ी खोचती, arguably, यहां से हम बात करते हैं Big Bang Theory की, हमने यह बात कर ली, कि भाई, जो है, galaxies एक दूसरे से दूर जा रही है, जैसे जैसे टाइम भल रहा है, जो है, universe expand कर रहा है, और galaxies एक दूसरे से दूर जा रही है, सबोच हम घड़ी को पीछे कर दें, TV की तरह, तो इससे क्या पता चलेगा, कि galaxies जो है, वो एक समय मे बहुत पास रही होगी, और अगर हम टाइम को और पास कर दें, तो क्या कभी ऐसा होगा, कि यह सारी galaxies बहुत पास पास होगी, और अगर और टाइम में पीछे जाए तो क्या होगा, यह थियोरी की matter एक समय पे इतना ज्यादा dense था, कि वो almost एक atom के अंदर आ जाता था, यह थ theory of relativity, general theory of relativity यूज करते हुए लमात्र नहीं यह theory प्रपोस की थी, general theory of relativity जो आइंस्टाइन किया, वो भी हम जल्दी ही बात करेंगे उसकी, big bang theory के साब से matter बहुती hot state से काफी time पहले, 13.8 billion साल पहले, matter बहुती छोटे dense condensed state में था, और फिर एक बहुत बड़े explosion में, bang, जो है universe ने expand करना चालू किया, और बहुती hot state से धीरे-धीरे cool down होके, फिर matter बना, galaxies बनी, chemical elements बने, फिर वो fission होकर, stars बने, planets बने, और it continues to expand today, कई लोगों को, जो है, यह theory उतनी पसंद नहीं आई, और उनके revolutionary, उसके opposite एक theory है, steady state theory, steady state theory में, जो है, इस बात का fact आता है कि, काफी time से, इनसान का यह belief राए कि universe, जो है, वो static है, इनसान एक ऐसा जीवन प्रानी है, जो इसकी death होती है, in fact, हर living being की death होती है, तो शायद हम इस बात में अपने आपको solace पाते हैं, कि, चलो हमारी death हो जाएगी, we will pass on, but at least universe will be here, universe यहीं रहेगा, universe हमेशा से यहीं था, universe constant है, शायद यह thought time में please करता है, even Einstein, जो है, यह believe करता था, कि large scale पर universe, जो है, similar होता है, और space और time में similar है, और Aristotle का भी यहीं मानना था, steady state theory यह कहती है, कि big bang theory की opposite होती है, और वो यह कहती है, कि matter जो है, वो, जैसे-जैसे matter expand करता है, वैसे-वैसे centers में और matter बनता जाता है, और जो universe है, वो large scale पर एक जैसा दिखता है, जो है, time में भी, और space में भी, यानि कि अगर आप universe में कहीं भी, किसी भी समय जाएं, चाहें आज से 1000 साल पहले, चाहें, million साल पहले, या million साल बार, या फिर आप universe में कहीं भी हो, चाहें, धर्ती पे हो, चाहें, किसी और galaxy में हो, इससे matter नहीं करेगा, अगर आप कहीं भी observation लेंगे, किसी और star की, तो universe large scale पर एक जैसा दिखाई देगा, यह steady state theory है, और in fact, कोई ऐसा genesis नहीं हुआ था, कोई 13.8 billion साल पहले, start नहीं हुआ था हमेशा से है, infinite time पहले से, और infinite time तक रहेगा, यह study state theory है, लेकिन question यह है, कि कौन सी theory हमें से माने, answer यह है, कि हम scientist है, हमें scientific way यूज़ करना चाहिए, और scientific way क्या है, कोई भी अच्छी scientific theory वो होती है, जो कि definite prediction दे, जिनको कि तुम observation से falsify कर सको, मैं पहले भी बात की थी कि, astrology, ज जोतिश विद्या, इसलिए science नहीं है, क्योंकि तुम उसे, वो कोई definite prediction नहीं देती, और अगर definite prediction देगी, तो उसे falsify किया जा सकता है, observation से, तो एक prediction जो big bang theory की होती है, वो है cosmic microwave background radiation, इस prediction का मानना ही है, कि अगर universe बहुत condensed और hot state से originate हुआ है, तो उस समय बहुत सारी microwave radiation generate हुई ह होगी, जो कि हम आज भी detect कर सकते हैं, और सुन सकते हैं, तो 1965 में बहुत ही amazing बात हुई, कि दो American scientists, New Jersey, New York के पास, Arno Panzeis और Robert Wilson, बेल laboratory में काम कर रहे थे, और वो एक, ऐसे device पर काम कर रहे थे, यह उनका antenna था, जो कि microwave detect करता था, बहुत ही sensitive microwave detector पर काम कर रहे थे, उनका purpose जो है यह CMB discover करना नहीं था, उनका purpose जो है, इंटरनेट और telephone के लिए काम करना था, अब हुआ यह कि उनका जो यह equipment था, वो बहुत sensitive था, और वो जो है, जितनी वो noise expect करते थे, उससे काफी ज़्यादा noise वो catch कर रहा था, तो शुरू में तो उनने लगा कि उनका equipment भी खराब है, उ उन्होंने जो है, उससे साफ भी किया, कुछ उसमें से कूड़ा हो गया निकला, उसके बाद भी उन्होंने notice किया कि noise आए जारी है, आए जारी है, आए जारी है, in fact, वो noise जो है, दिन में भी same है, रात में भी same है, उसका sun से कोई लेना देना नहीं है, उसे चाहें तुम atmosphere मे कम disturbance होता है, और, sorry, direct ऊपर point करने पर कम disturbance होता है, क्योंकि कम atmosphere चलना पड़ता है, और horizon पर point करने पर जादा disturbance होता है, क्योंकि जादा atmosphere कवर करना पड़ता है, similarly, ये noise हर महीने सेम थी, जनवरी में भी same थी, और March में भी same थी, या December में भी same थी, मतलब इसका कोई लेना देना नहीं था, कि धर्ती जो है, सूरज के चकर जब लगाती है, तो कहाँ पर है, वो same थी, यानि ये noise जो है, solar system से ही भार से आ रहे थी, ये, जो है, background noise, cosmic background noise थी, और ये, one of the biggest discoveries है, 21st century की, ये discovery इतनी बड़ी है, कि उस समय बहुत strong debate थी, scientist के बीच, big bang theory और study state theory के बीच, लेकिन, इस discovery ने, जो है, scientist को convert कर दिया, big bang theory में मानने में, और इन दो scientist को इसके लिए noble prize भी मिला, big bang theory की एक और prediction ये है, कि जो lighter elements होंगे, वो abundance में होंगे, जैसे कि hydrogen और helium, ऐसा मानना है, कि universe जब बहुत condensed state से चालू हुआ, तो पहले धीरे-धीरे तो cool down हुआ, तीन मिनट के अंदर, 10 की power knock, Kelvin उसका temperature हो पाया, और cool down हुआ, and it continues to cool down, आज भी, तो जब matter cool down हुआ, तो धीरे-धीरे पहले hydrogen बनना चालू हुआ, फिर जो है, उससे heavier element, उस hydrogen combine होकर helium बना, helium और combine होकर और heavier elements बने, तो क्योंकि पहले सबसे पहले hydrogen बना था, तो hydrogen सबसे ज़्यादा होना चाहिए, फिर उससे कम helium और बाकी elements और कम होने चाहिए, in fact और यह true है, कि हमारे universe में आज by mass 73% hydrogen है, 25% helium और केवल 2% बाकी heavier elements है, तो lighter elements की abundance भी big bang explain करता है, conclude करते हुए, पिछली एक century में हमने बहुत huge advancements करे हैं, अपने universe की understanding में, जो है, सितारे जो है night sky में, वो galaxies में clusters हैं, और दास्मान में billions of galaxies हैं, और हर galaxy में billions of stars हैं, और जो universe है, वो expand कर रहा है, और it continues to expand, और 13.8 साल पहले universe की शुरुआत हुई थी, big bang में, in fact, सितंबर 25, 2012 को, नासा नहीं ये image release करी थी, जो कि space में हमारा, सबसे दूर का view है आज तक, और ये बहुत ही छोटे portion में है, मतलब चन्रमा से भी छोट abortion of space में, Hubble telescope को बहुत देर तक रखा गया था, तो ये image मिली थी, जिसे कि extreme deep field image कहते हैं, इसमें तुम देख सकते हो, galaxies billions of साल पुरानी, मतलब सोच कर देखो, ये जो galaxies तुम देख रहे हो, ये अतनी दूर है कि इन से आने वाली light, millions of साल पहले, चली होंगी वहां से, जब यहा question बनता है कि क्या universe का भी कभी end होगा, scientific belief इस पर यह है कि हा universe का भी end होगा, और universe का end होगा big freeze में, universe continues to cool down, और जो है, जो temperature होगा, वो absolutely asymptotically zero की तरफ जा रहा है, दीरे दीरे सारे stars बुच जाएंगे, और जो है, cool down हो जाएगा universe, बट आप को चिंता करने की जरूरत नहीं है, हमारा स्टार सूरा जीब चुपा होगा, थैंक यू